इस में बताना है है कि जो बार्ड प्योंस का है तो वह इस ओडर में है उससे पर है चाहिए का फिर उससे दो थे का है क्यों प्रेंड है क्यों और है यह वालिंग पॉइंट का जिसमें सबस्राइब का क्यूं है हमें इस कॉश्चिन में बढाया है चलिए हम इस कोश्चिन में समझ लेते हैं बॉयलिंग पॉइंट और फाइड्रोजेन हलाइट्स ऐघ्रोजेन हलाइट्स का जो बॉयलिंग पॉइंट है उसको समझते हैं तो चार है हमारेकास हेहां हच चैर ऑच पाइट्स एगर हट आज रहें सबस्ददध्र माक्सिन मम् आपका होता है छेएफ का followed by HI, then HBR, तो से कम HCL का होता है, तो असा ओर्डर का ये ट्रेंड क्यों है, तो हमसे से पहले इसके रीजन समझते हैं, तो boiling point बेचे डिपेंड करता है intermolecular attractions पर, जोतने जादा interactions, only intermolecular attraction, जोतने ही जादा boiling point होगा, boiling point बेचे जिसके तो सबस्टांस boil करना start करता है, तो सबसे पहले हम बात करने हैं, जो hydrogen alive इस पर हम फ्लोरीन, ख्लोरीन, ग्रोमीन, और ये चार हालोजन है, तो boiling point की बात करें अगर तो यहां पर hydrogen bonding पर depend करेगा, फ्लोरीन के साथ, जोतने हैं, इस पर depend करेगा upon the hydrogen bonding, extent कितना है hydrogen bonding का, फ्लोरीन के साथ, प्लोरीन के साथ, ग्रोमीन के साथ, अनायोडीन के साथ, तो अब अगर हम देखें, तो इसमें अच्छाई HPR, HCl, तो इन molecules में जो dominating interactions हैं, वो क्या हैं, wonderwall force of attractions, ठीके, wonderwall, forces है इन में, और इसमें अगर हम देखें कि boiling point का molecular mass से भी relation होता है, तो है का maximum boiling point है, sorry, HI का आपका maximum होना चाहिए था, क्योंकि HI में सबसे ज़्यादा molecular mass है, लेकिन actually में सबसे ज़्यादा HF का होता है, तो HF का सबसे ज़्यादा क्यों होता है, क्योंकि HF में hydrogen bonding होती है, HF में क्या होती है, HF बनाता है strong hydrogen bonding, हाँ में बता है कि oxygen, fluorine and hydrogen, इन में आपस में hydrogen bonding ये बनाते हैं, और एक nitrogen भी बनाता है, इसी वजह से इसमें इतना strong hydrogen bonding ये जो बन रही है, वजह से इसका boiling point क्या है, सबसे ज़्यादा है, and HF आपका इसलिए liquid state में exist करता है, जबकि HBR, HI, NCL रही इसलिए gaseous state में exist करता है, इसलिए क्या conclusion निकला, कि आपका सबसे ज़्यादा जो boiling point हो होगा HF का, followed by HI, then HBR, then HCL, अब हम इसमें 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 देखते हैं, कि सही option तो हो सबसे है, the effect of nuclear shielding is much more reduced in fluorine, which polarizing the HF molecule, यहाँ पर जो nuclear shielding है, वो असमें है, कि वो reduce होती है, तो यह भी आपकी सेंग statement नहीं है, फिर electronegativity fluorine की ज़्यादा हाई है than other elements, तो यह बात वैसे तो सही है, यह statement की fluorine की electronegativity ज़्यादा है, लेकिन यह boiling points का correlation नहीं है, फिर strong hydrogen bonding, यह है हमारा correct reason, कि यह जो hydrogen bonding है, यह actually boiling point को बढ़ा देती है, ना कि just electronegativity, electronegativity से boiling point का कुछ relation नहीं है, फिर जो bond energy HF molecules की वह ज़्यादा है, तो यह भी इसका सही answer नहीं है, bond energy की भी बातियां नहीं हो सकती, boiling point में mainly hydrogen bonding की बात होगी, यह सही option C हो जाएगा, यह option is a final answer, I hope you all have understood the question, wish you all the best.